नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel HOMEOVISION पर। और आज हम चर्चा करेंगे diabetes से रिलेटेड कुछ कंडीशंस की और उसकी दवाओं की। तो मित्रों, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि होम्योपैथिक में प्रिस्क्रिप्शन के बहुत सारे तरीके होते हैं और हर तरीका अपने आप में एक अनूठा है और बहुत ही सक्सेसफुल है, चाहे वो माइंड के हिसाब से हो। उसी तरह से कुछ प्रिस्क्रिप्शन जो है पर्टिकुलर पे होते हैं और कुछ प्रिस्क्रिप्शन जो है ये एक एक सिम्टम्स पे होते हैं, कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम पे होते हैं, गाइडिंग सिम्टम पे होते हैं और हर प्रिस्क्रिप्शन अपने आप में एक यूनिक है। तो आइए आज हम चर्चा करते हैं शुगर के मरीज़ या Diabetic पेशेंट्स से रिलेटेड कुछ इश्यूज़ की जो साथ में चलती है। शुगर के <clears throat> जो भी Diabetic पेशेंट है उनको साथ में कुछ न कुछ लगा ही रहता है। तो ऐसे हर कंडीशन की एक अलग अलग दवा के बारे में बात करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पूरी वीडियो देखिएगा, अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा। एक बात मैं और भी बता दूं कि होम्योपैथिक में स्पेसिफिक मेडिसिन की कोई जगह नहीं होती, क्योंकि प्रिस्क्रिप्शन जो भी बनते हैं एक टोटलिटीज पे बनता है या कभी कभी कोई गाइडिंग सिम्टम या कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम पे बनता है, लेकिन स्पेसिफिक नहीं होता है। लेकिन होता क्या है, कभी कभी कुछ सिम्टम्स, कोई एक सिम्टम्स अगर आपको मिल गया, अगर आप उस पर प्रिस्क्रिप्शन करते हैं, अगर उस सिम्टम्स पे अगर आपने 10 लोगों को प्रिस्क्राइब किया और अगर आपको 6 से 7 लोगों पे उसका अच्छा रिजल्ट मिला तो इसे एज ए स्पेसिफिक काउंट किया जा सकता है और ये वर्क भी करता है। तो आज इसी कंडीशन में मैं बात करूंगा, इसी विषय पे बात करूंगा, कुछ मेडिसिन जो इस तरह के कंडीशन में बिल्कुल अपना असर दिखाती हैं और कार्य करती हैं। तो आइए हम बात करते हैं diabetes और उसके साथ जुड़े कुछ कंडीशंस की मेडिसिन के बारे में। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं Gastroparesis की। Gastroparesis एक ऐसा कंडीशन है कि जब पेट में जो भी हम खाना खाते हैं वो पेट में जाता है और पेट में जाने के बाद वो जितने देर तक रुकता है उसका एक निर्धारित समय होता है। अगर वो उससे ज़्यादा रुकेगा तो फिर समस्याएं पैदा करेगा। आपका एब्डोमेन जो है या स्टमक जो हमेशा ब्लॉटेड फील होगा, एसिडिटी बहुत ज़्यादा बनेगी, गैस बहुत ज़्यादा बनेगा। तो ऐसे कंडीशन के लिए एक बहुत ही उपयुक्त दवा है यूरेनियम नाइट्रिकम। यूरेनियम नाइट्रिकम का प्रयोग यहाँ पर किया जा सकता है और मेरी जानकारी के हिसाब से ये काफ़ी सक्सेसफुल है और बहुत अच्छे रिजल्ट्स आते हैं। अगर आप Diabetic पेशेंट हैं और आपके पैरों में स्वेलिंग रहती है, खासतौर से एंकल जॉइंट पे, तो आप अर्जेंटम नाइट्रिकम का प्रयोग कर सकते हैं और साथ में अगर बोरेविया डिफ्यूजा का मदर टिंचर अगर उपयोग करें तो और भी अच्छे परिणाम दिखेंगे। एक और भी बहुत ही कॉमन सी बात है, शुगर के मरीज़ या Diabetic पेशेंट के साथ अक्सर न्यूरोपैथी की प्रॉब्लम आती है, खासतौर से पैरों में सुन्नापन, और मसल्स वीकनेस या ऐसे जनरल वीकनेस, तो ऐसे कंडीशंस के लिए, ऐसे सिचुएशन के लिए हेलोनियास का प्रयोग कर सकते हैं। अगर कोई शुगर का मरीज़ है और साथ में अगर किडनी से रिलेटेड कुछ इश्यूज हैं तो सैरोथैमनस स्कोपेरियस का प्रयोग किया जा सकता है। अगर Diabetic पेशेंट हैं और लंग से रिलेटेड कुछ इश्यूज हैं तो यहाँ पर कैल्केरिया फास का प्रयोग किया जा सकता है। Diabetes के साथ अगर पैरोटिड ग्लैंड से जुड़ी समस्याएं हैं तो यहाँ कोनियम का प्रयोग किया जा सकता है। Diabetic पेशेंट के साथ अक्सर आंखों से संबंधित यानी दृष्टि से संबंधित समस्याएं देखी जाती हैं, जिसे कॉमनली लोग Diabetic retinopathy बोलते हैं। तो अगर ऐसी समस्या है तो सिकल कार का प्रयोग किया जा सकता है। अगर Diabetic पेशेंट हैं और टंग से रिलेटेड दिक्कत है, टंग जो है रेड रहता है, ड्राई रहता है, क्रैक्ड रहता है, बोरिक एसिड का प्रयोग किया जा सकता है। अगर Diabetic पेशेंट हैं और सडनली एपोप्लेक्सी की शिकायत आती है या एपोप्लेक्सी के सिम्टम्स आने लगते हैं, यानी एपोप्लेक्सी का मतलब हो गया कि सिम्टम्स ऑफ शॉक। जनरली क्या होता है कि जो ब्रेन में जो ब्लड वेसल्स होती हैं या तो वो रप्चर कर जाती हैं या फिर उसमें क्लॉटिंग होने लगती है, तो उसके बाद जो कंप्लेंट्स आते हैं, अगर वो Diabetic के साथ आ रहा है, ऐसे कंडीशन में कोनियम का प्रयोग कर सकते हैं। अगर कोई Diabetic पेशेंट है और उसको एक्जिमा भी है, ऐसे कंडीशन में आप इंसुलिनम का प्रयोग कर सकते हैं। कोई Diabetic पेशेंट है और उससे गाल ब्लैडर से रिलेटेड कोई इश्यूज है तो ऐसे कंडीशन में आप ब्यूट्रिक एसिड का प्रयोग करा के देख सकते हैं। यदि कोई शुगर का मरीज़ है और उसके पेशाब में भी अगर शुगर डिटेक्ट होने लगा है तो ऐसे कंडीशन में एसिड फास्ट का प्रयोग अच्छा रहेगा। Diabetic पेशेंट है और मीनोपॉजल कंडीशन में जा रही है और ऐसे कंडीशन में हार्ट फ्लशेस बहुत ही कॉमन है, तो नॉर्मली लैकेसिस वगैरह यूज़ किया जाता है, लेकिन ऐसे कंडीशन में बोरिक एसिड का प्रयोग करना हितकर होगा। पेशेंट है और साथ में हाइपरटेंशन भी है और आप बाकी दवाओं का प्रयोग करते हैं करिए, लेकिन एक बार सिकिल कार का प्रयोग करके देख लीजिएगा। पेशेंट है और उसे हाइपरथायराइडिज्म की दिक्कत है तो ऐसे कंडीशन में काली आयोड का प्रयोग करना अच्छा होगा। अगर कोई Diabetic पेशेंट है और उसे साथ में पैरालिसिस है तो यहाँ क्यूरेयर का उपयोग किया जा सकता है। अगर कोई Diabetic पेशेंट है और साथ में सोरियासिस भी है तो यहाँ पर मैंगेनम एसेटिकम का उपयोग किया जा सकता है। Diabetes के साथ अगर अस्थमेटिक कंडीशन है तो नेट्रम सल्फ का प्रयोग करना बहुत ही अच्छा होगा।
Diabetes में यूरिन का फ्रिक्वेंट होना एक बहुत सी कॉमन सी बात है, पेशाब बहुत ज़्यादा होता है और अगर आप Diabetic कंट्रोल भी कर लिए हैं उसके बावजूद भी अगर कोई दिक्कत रहती है तो आप एक बार नेट्रम फास को ट्राई कर सकते हैं। आपने खास कंडीशन की एक ख़ास दवा के तहत आपने वीडियो यहाँ तक देखा, इसके लिए मैं आपका आभारी हूँ और उम्मीद करता हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए और आप कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइए कि वीडियो आपको कैसी लगी या आपको किसी और टॉपिक पे अगर वीडियो चाहते हैं तो आप अपनी राय शेयर कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा कि आपकी उम्मीदों पे मैं खरा उतरूँ। धन्यवाद, नमस्कार।